CAA को नेई गृहमंत्री AmitShah प्रकृत कौन कहते आसंतु नजर पकाइबा।
CAA के कारण जो हिंसा हुई थी उस वक्त आपने कहा था एक डिसइंफॉर्मेशन कैंपेन है और अ, वो आप दूर नहीं कर पाए उस डिसइंफॉर्मेशन को, मिस मिस इन्फॉर्मेशन, डिसइंफॉर्मेशन जो भी। इस बार क्या अ, पार्टी जो है या सरकार जो है उसको अलग कर पाई है?
स्मिता जी, दरमियान में मैंने मैंने कहा 41 टाइम, इकतालीस बार अलग अलग मंचों से इसके बारे में मैंने डिटेल बात करी है कि इस देश के अल्पसं-, अल्पसंख्यक माइनॉरिटीज या तो किसी और व्यक्ति को डरने की जरूरत नहीं है, क्योंकि CAA में किसी की नागरिकता लेने का प्रावधान ही नहीं है।
हम्म।
CAA सिर्फ और सिर्फ तीन देश, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश से हिंदू, सिख, बौद्ध, क्रिश्चियन और पारसी, जो जैन और पारसी शरणार्थी आए हैं, इनको उनका अधिकार देने का कानून है, नागरिकता देने का कानून है, जिससे इनके जीवन की वेदनाओं को हम कम कर पाए।
पाकिस्तान, हम्म, बांग्लादेश, हम्म। मैं बाकी रिलीजन्स के बारे में बाद में आती हूँ, पहले मुसलमान समुदाय के बारे में बात करते हैं, क्योंकि चाहे ओवैसी साहब हों, चाहे ममता बनर्जी हों, और फिर बहुत से विदेशी मीडिया जो है वो भी कह रही है it's an anti Muslim law because आप मुसलमानों को नहीं शामिल कर रहे हैं, तो मुस-, वो क्राइटेरिया ही है कि मुसलमान नहीं होने चाहिए।
ऐसा नहीं है। आप इस लॉ को आइसोलेशन में नहीं दे सकते। इस देश का एक इतिहास है। 15 अगस्त 1947 को देश का विभाजन हो गया, देश तीन हिस्सों में बट गया। वो बैकग्राउंड है। भारतीय जनसंघ, भारतीय जनता पार्टी हमेशा विभाजन का विरोध किया। हम कभी सहमत नहीं थे। इस देश का विभाजन धर्म के आधार पर होना ही नहीं चाहिए था, मगर उस वक्त किया गया। जब धर्म के आधार पर आप विभाजन करते हो और वहां जो अल्पसंख्यक है उस, उन लोगों पर ढेर सारे अत्याचार हो, धर्म परिवर्तन कराया जाए, इनकी महिलाओं को अपमानित कर-, किया जाए, वो माँ बहन बेटी के लिए वो शरण में आए भारत की, तो क्या उसको यहाँ नागरिकता का अधिकार नहीं है? और स्वयं कांग्रेस के नेताओं ने आज़ादी के वक्त सैकड़ों भाषणों में कहा है कि अभी मारकाट चल रही है, अभी जहाँ है वहाँ रह जाइए, बाद में जब कभी भी भारत में आएंगे आपका स्वागत है।
हम्म।
परंतु बाद में इलेक्ट्रल politics चालू हुई, वोट बैंक की राजनीति चालू हुई, एपीसमेंट के कारण वो वादा कांग्रेस पार्टी ने कभी पूरा नहीं किया जो आज नरेंद्र मोदी पूरा कर रहे हैं।
सर, अ, जो बाकी समुदाय, बाकी जो रिलीजन्स हैं, अ, चाहे, अ, हिंदूज हैं, जैन हैं, बुद्ध हैं, सिख हैं, उन सबको तो मैं मानती हूँ, ठीक है, they were religions born in India, इसलिए।
नहीं, आंकड़े आंकड़े
पर पारसी और अ, अ, अगर आप पारसी और ईसाइयों को ला सकते हैं, उन वो जो रिलीजन्स है, they were not born in India, तो अगर आप पारसी और ईसाइयों को ला सकते हैं तो मुसलमानों को क्यों नहीं?
देखिए, मुस्लिम आबादी के लिए ही वो हिस्सा आज भारत का भाग नहीं है, वो भूमि इसीलिए दे दी गई थी।
हम्म।
फिर तो हर देश से अव्यवस्था से जो आना चाहिए इसके लिए भारत के दरवाजे खोल लो। भारत कहाँ बचता है? अखंड भारत के जो लोग हिस्सा थे और जिन पर धार्मिक प्रताड़ना हुई है उसको शरण देना मैं मानता हूं हमारी नैतिक जिम्मेदारी है और हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी।
हम्म। जो
और, और स्मिता जी, आप आंकड़े की गहराई में जाइए। जब विभाजन हुआ तब पाकिस्तान में तेईस प्रतिशत हिंदू थे, हिंदू और सिख थे।
हम्म।
आज तीन पॉइंट सात प्रतिशत बच गए। कहाँ गए सारे? इतने सारे तो यहाँ आए नहीं।
धर्म परिवर्तन,
धर्म परिवर्तन हुआ, अपमानित किया गया, दोयम दर्जे के नागरिक के नाते इनको रखा गया। कहाँ जाएंगे ये लोग?
हम्म।
क्या देश इसका विचार नहीं करेगा? देश की पार्लियामेंट इसका विचार नहीं करेगी? देश की पॉलिटिकल पार्टियों ने इनका विचार नहीं करना चाहिए?
इसमें अहमदी हैं, बलोच भी है।
मैं बांग्लादेश, मैं बांग्लादेश की बात करता हूं।
जी।
उन्नीस सौ इक्यावन में हिंदुओं का प्रतिशत बाईस प्रतिशत था। मैं इक्यावन की बात कर रहा हूं, बांग्लादेश की इक्यावन के आंकड़े ऊपर हमारे पास है। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना में वो दस प्रतिशत रह गए। कहाँ गए वो लोग? अफगानिस्तान उन्नीस सौ बयानवे के पूर्व, मैं बयानवे के आंकड़े मेरे पास उपलब्ध, लगभग लगभग दो लाख सिख और हिंदू थे और आज करीब करीब पाँच सौ बच गए।
हम्म।
क्या इन लोगों को अपनी बिलीफ से जीने का अधिकार नहीं है? वो जब भारत एक था तब हमारे ही थे, हमारे ही भाई है, हमारी ही बहन है, हमारी ही माता है। अगर यही थियोरी को आप अपना लो तो पार्टीशन के बाद इतने सारे शरणार्थियों को क्यों लिया?
हम्म।
उसका भी तर्क नहीं है फिर तो।
तो वही मैं पूछूंगी कि आपने कहा कि धर्म के आधार पर दूसरा मुल्क बना, पर वहां पर शिया और अहमदी, बलोच, ये भी तो प्रताड़ित हैं वहां पर।
देखिए, वो प्रताड़ना आंकड़ों के आधार पर इतनी सिद्ध नहीं की जाती और पूरी दुनिया में ये सारा ब्लॉक मुस्लिम ब्लॉक माना जाता है।
हम्म।
आप मेरी बात समझ कर चलिए। और शिया, अहमदिया वो तो छोड़िए, मुसलमान को भी अधिकार है यहाँ एप्लीकेशन करने का। हमारे संविधान ने रास्ता खोला है, वो एप्लीकेशन कर कर ना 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 रेफ्यूजी के तौर पर नहीं, नागरिकता लेने के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
रेफ्यूजी के तौर पर। हाँ।
भारत सरकार इनकी, भारत की सुरक्षा और भारत की बाकी सारी चीजों को देखते हुए उसका निर्णय करेगी।
अच्छा, तो एक काउंसिल या कुछ।
रास्ता किसी के लिए बंद नहीं है।
अच्छा।
ये स्पेशल एक्ट इसलिए बनाया है कि ये किसी भी वैध डॉक्यूमेंट के बगैर शरण में आए हैं, बॉर्डर क्रॉस कर कर आ गए हैं।
हम्म। तो अब आपने पोर्टल भी अ, खोल दिया है, उसमें वो सारे डिटेल्स करेंगे। वो पोर्टल सुरक्षित है और अगर किसी के पास दस्तावेज नहीं है तो क्या अब वो ना नागरिक है, ना माइग्रेंट है, ना रेफ्यूजी है, क्या बन जाते हैं?
देखिए, मैं आपको बताता हूं, जिनके पास दस्तावेज नहीं है इसका रास्ता हम बाद में ढूंढेंगे, परंतु जिनके पास दस्तावेज है वो मेरे एक रफ अंदाज से पचासी प्रतिशत से ज्यादा है।
हम्म। और कितनी देर लगेगी, अ, क्योंकि उन्हें एक ओथ भी लेना पड़ेगा। अ, वो सब।
हमने कोई समय मर्यादा नहीं रखी है,
अच्छा।
आराम से सब लोग एप्लीकेशन करें। मैं सबको अपील करता हूं, आप आराम से करिए। ये एप्लीकेशन देश की सभी भाषाओं में है, आपकी भाषा में आप डाउनलोड कर सकते हो, एप्लीकेशन कर सकते हो और आपकी समय की अनुकूलता से भारत सरकार आपको इंटरव्यू के लिए बुलाएगी।
ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଆମ ଭିଡ଼ିଓଟି ଭଲ ଲାଗିଲା ତେବେ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଲାଇକ୍, ସେୟାର ଓ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ ଜମା ବି ଭୁଲନ୍ତୁ ନାହିଁ।